नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल पर। आज इस वीडियो के माध्यम से हम चर्चा करेंगे कि सूचना अधिकार अधिनियम 2005 के तहत आवेदन कैसे करें, एप्लीकेशन कैसे डालें, आप RTI कैसे डाल सकते हैं। इस वीडियो के माध्यम से RTI के विषय पर जो एप्लीकेशन डालनी होती है उसके बारे में चर्चा करेंगे, आप कैसे कैसे स्टेप रहते हैं और RTI डालने के लिए। इस वीडियो के माध्यम से जो हम चर्चा करेंगे यह ऑफलाइन जो आवेदन है उसको आप कैसे जमा कराएं। जो पेपर पर लिखकर एप्लीकेशन आप देते हैं, RTI के तहत कोई सूचना मांगनी है, आपने कोई डॉक्यूमेंट मांगना है अपने सर्विस से संबंधित, अपने किसी भी कार्य से संबंधित, किसी भी विभाग से, केंद्र सरकार के या राज्य सरकार के, वो सारी चर्चा इस वीडियो के माध्यम से करेंगे। और आज की वीडियो शुरू करते हैं। स्टेप बाय स्टेप जो स्टेप अपनाने होते हैं वो आपको इस वीडियो के माध्यम से बताएंगे। और वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि हम आप, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इससे आगे आने वाली वीडियो में हम बताएंगे कि RTI के लिए आप आवेदन यानी एप्लीकेशन कैसे लिखेंगे। इस वीडियो के माध्यम से हम चर्चा करेंगे कि कौन-कौन से स्टेप जो आपने फॉलो करने होते हैं एक एप्लीकेशन लगाने के लिए, RTI डालने के लिए, वो चर्चा करेंगे। चलिए शुरू करते हैं आगे वीडियो। आपकी वीडियो स्क्रीन पर एक केंद्रीय जन सूचना अधिकारी यानी सेंट्रल पब्लिक इंफॉर्मेशन ऑफिसर लिखा हुआ दिखाई पड़ रहा होगा। इसका मतलब होता है केंद्रीय जन सूचना अधिकारी वह सूचना अधिकारी होता है जो आपकी जो एप्लीकेशन है RTI की, उसका जवाब आपको देता है। केंद्रीय जन सूचना अधिकारी किसी केंद्र के किसी भी विभाग में एक नियुक्त अधिकारी होता है और यह अधिकारी ही आपको सूचना प्रदान करता है। सूचना लेने के लिए सबसे पहले आपको यह स्टेप फॉलो करना होता है। यदि आप केंद्र सरकार के किसी कार्यालय में अपनी RTI डालना चाहते हैं तो आप उस विभाग के केंद्रीय जन सूचना अधिकारी यानी सेंट्रल पब्लिक इंफॉर्मेशन ऑफिसर को आप एप्लीकेशन डालेंगे। यदि आप किसी राज्य सरकार के किसी भी राज्य सरकार के किसी भी कार्यालय में आप अपनी RTI डालना चाहते हैं तो आप राज्य जन सूचना अधिकारी यानी स्टेट पब्लिक इंफॉर्मेशन ऑफिसर को आप अपनी एप्लीकेशन डालेंगे। यहाँ इन दो एसपीआईओ और सीपीआईओ का डिफरेंस आपको मालूम पड़ गया होगा। यदि आप केंद्र सरकार के किसी भी विभाग से या किसी भी कार्यालय से आप सूचना लेना चाहते हैं तो आप केंद्रीय जन सूचना अधिकारी, संबंधित विभाग के केंद्रीय जन सूचना अधिकारी को आप एप्लीकेशन लिखेंगे सूचना प्राप्त करने के लिए RTI के तहत। यदि आप किसी राज्य सरकार के कार्यालय से सूचना लेना चाहते हैं तो उस कार्यालय के संबंधित राज्य जन सूचना अधिकारी को आप एप्लीकेशन डालेंगे। यदि आप उस विभाग के एचओडी यानी विभागाध्यक्ष को नाम अपनी एप्लीकेशन, जो आपकी एप्लीकेशन है विभागाध्यक्ष को एड्रेस करेंगे तो आपको सूचना नहीं मिलेगी। इस बात का खास ध्यान रखें। जब भी आप अपनी एप्लीकेशन लिखें तो उसमें केंद्रीय जन सूचना अधिकारी, केंद्र सरकार के विभागों के लिए और राज्य राज्यों के डिपार्टमेंट से, कार्यालयों से सूचना लेने के लिए राज्य जन सूचना अधिकारी को आप अपनी एप्लीकेशन एड्रेस करेंगे, ये खास ध्यान रखें। और बात करते हैं सूचना प्राप्त करने के लिए आवेदन शुल्क क्या रहता है। केंद्र सरकार के जितने भी विभाग हैं, कार्यालय हैं, मंत्रालय हैं, सभी से सूचना प्राप्त करने के लिए आवेदक को दस रुपये प्रति आवेदन के रूप में भुगतान करना होता है, तभी आपका आवेदन पर कार्रवाई होगी। यदि आपके आवेदन यानी आपकी RTI के आवेदन में आपने कोई ऐसी सूचना मांगी है जो एक पेज से अतिरिक्त पेजों को सृजित करना पड़ता है, यानी एक से अधिक पेजों की फोटोकॉपी करनी पड़ती है, तो आपको दो रुपये प्रति पृष्ठ के हिसाब से अतिरिक्त सूचना शुल्क के रूप में आपको देने पड़ेंगे एक आवेदक को। एक से अधिक पेजों को, एक से अधिक पेजों की फोटोकॉपी प्राप्त करने के लिए या एक से अधिक पेजों पर यदि सूचना होगी तो आपको दो रुपये प्रति पृष्ठ के हिसाब से अतिरिक्त सूचना शुल्क प्रदान करना पड़ेगा। अब बात करते हैं आवेदन शुल्क के दूसरे भाग की। जो आवेदक गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाले की श्रेणी में आता होगा, यानी बीपीएल की श्रेणी में आता है, उसे किसी भी प्रकार का कोई सूचना शुल्क, आवेदन शुल्क या अतिरिक्त सूचना शुल्क प्रदान नहीं करना पड़ेगा। यानी गरीबी रेखा से जीवन नीचे जीवन यापन करने वाले आवेदक को फ्री ऑफ कॉस्ट सूचना अधिकार अधिनियम के तहत आपको सूचना मिलेगी। आपसे किसी भी प्रकार की कोई सूचना शुल्क डिमांड नहीं किया जा सकता। आगे चर्चा करेंगे और इसके बाद आपको बता देते हैं, ये केंद्र सरकार के नियम है दस रुपये प्रति एप्लीकेशन आपको फीस के रूप में देने के और दो रुपये प्रति पृष्ठ अतिरिक्त सूचना शुल्क देने के बारे में। और बात करते हैं राज्यों सरकारों का क्या रेट है सूचना प्रदान करने के लिए। ज़्यादातर राज्यों ने भी केंद्र सरकार की तर्ज पर ही आवेदन शुल्क रखा हुआ है, लेकिन कुछ राज्यों में आवेदन शुल्क भिन्न हो सकता है। किसी किसी राज्य ने यह सूचना शुल्क दस रुपये से ज़्यादा बीस रुपये भी रखा हुआ है, किसी ने पचास रुपये भी रखा हुआ है। ये राज्य, जब भी आप किसी राज्य में सूचना के लिए अपनी एप्लीकेशन डालें, उस राज्य से संबंधित सूचना शुल्क का आपको भुगतान करना पड़ेगा, तभी आप अपनी आर, आपकी RTI पर कार्रवाई होगी और आपको सूचना प्रदान की जाएगी। अब बात करते हैं आगे समय सीमा की।
कि आवेदन जो आपका RTI है, RTI जो RTI का एक्ट है, RTI एक्ट 2005 के तहत जो आवेदन आपने डाला है, जिस तारीख को आपने संबंधित विभाग में अपना आवेदन दिया है, अपना RTI डाली है, उसके अगले 30 दिनों के भीतर आपको सूचना उपलब्ध कराई जाएगी। ऐसा सूचना अधिकार अधिनियम के तहत प्रोविज़न है, प्रावधान है। यदि 30 दिनों के भीतर आपको सूचना नहीं मिलती तो आप फर्स्ट अपील के लिए जा सकते हैं। 30 दिनों के बाद आप उस विभाग के संबंधित फर्स्ट अपीलेट अथॉरिटी, प्रथम अपीलीय अधिकारी को आप आवेदन लिख सकते हैं और शिकायत कर सकते हैं। इसके बाद बात करेंगे अतिरिक्त समय की, कि आपको 30 दिन से अधिक समय क्यों लग सकता है। यदि आपके आवेदन पर कार्यवाही करते हुए केंद्रीय जन सूचना अधिकारी या राज्य जन सूचना अधिकारी को लगता है कि आपके आवेदन में ऐसी सूचना मांगी गई है जिसके लिए सीपीआईओ और एसपीआईओ को आपसे, आवेदक से अतिरिक्त सूचना शुल्क डिमांड करने की आवश्यकता है। यदि कोई अतिरिक्त सूचना शुल्क बनता है तो उसके लिए आपको सीपीआई सीपीआईओ और एसपीआईओ आपको विद इन आपके जो एप्लीकेशन है प्राप्त होने के पाँच दिनों के अंदर अंदर आपको अतिरिक्त सूचना शुल्क के लिए लिख देगा, जिस कारण से आपकी RTI पर कार्रवाई करने के लिए सूचना अधिकार अधिनियम 2005 के तहत आपको पाँच दिन अतिरिक्त एसपीआईओ को देने पड़ेंगे, यानी आप, आपको आवेदक को सूचना तीस की बजाय पैंतीस दिनों में प्राप्त होगी। ये अतिरिक्त समय इस वजह से लगता है। आगे बात करेंगे अतिरिक्त खर्चे की। सूचना प्राप्त करने के लिए अतिरिक्त खर्चा भी आवेदक को वहन करना पड़ सकता है। यह सूचना अधिकार अधिनियम में प्रोविज़न है। यदि आवेदक सूचना साधारण डाक के माध्यम से चाहता है, आपने सपोज करो RTI एसपीआईओ को या सीपीआईओ को लगाई, उसके बाद आप साधारण डाक से आप आवेदन प्राप्त, जो आपके आवेदन है उसके माध्यम से जो आपने सूचना मांगी है वो आप साधारण डाक से लेना चाहते हैं तो आपको किसी भी प्रकार का खर्चा अतिरिक्त वहन नहीं करना पड़ेगा। यदि आवेदक सूचना जो मांगी गई सूचना है वह पंजीकृत डाक द्वारा या रजिस्टर्ड डाक द्वारा स्पीड पोस्ट के माध्यम से चाहता है तो पंजीकृत डाक का या स्पीड पोस्ट का खर्चा आवेदक द्वारा ही वहन करना पड़ेगा और इसके लिए एसपीआईओ और सीपीआईओ अतिरिक्त डाक खर्चे का डिमांड आवेदक से कर सकता है। अब इसी प्रकार आप इन सारे स्टेप्स को फॉलो करते हुए आप अपनी RTI की एप्लीकेशन डाल सकते हैं और इस वीडियो से आपको बहुत सारी सूचना RTI के बारे में आपको मिल गई होगी। अगले वीडियो में हम आपको बताएंगे कि RTI की एप्लीकेशन आप कैसे लिखें, RTI का प्रारूप कैसा रहता है, वो वीडियो में अगली वीडियो में चर्चा करेंगे। आज की वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं अगली वीडियो में नए अपडेट के साथ, नए नियम के साथ। नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।